Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, GSTR-1 में अब आपको 50,000 रुपये तक की PENALTY लग सकती है। वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, PENALTY, मैं लेट फीस की बात नहीं कर रहा हूं। अब ये PENALTY क्यों लगेगी, क्या चेंज हुआ है GSTR-1 में ऐसा जो कि आपके लिए PENALTY के PROVISIONS एप्लीकेबल करा सकता है। जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक, पूरी इंपॉर्टेंट चीजें आपको अच्छे से समझ में आएंगी। यहां आप देख पा रहे हैं GSTR-1 का जो हमारा बी टू बी सेक्शन है, इसमें अभी तक आप अगर जीएसटी नंबर ऐड करते थे तो कई केसेस में अगर आपका वो रिसिपिएंट यानी कि जो सर्विसेज या गुड्स आपने सप्लाई करी हैं वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है और उसका नंबर टैन बेस्ड है, क्योंकि जीएसटी में जो रजिस्ट्रेशन होता है वो टैन बेस्ड भी होता है और वो पैन बेस्ड भी होता है। अगर तो वो नंबर पैन नंबर के बेसिस पे है तब तो यहां पर बी टू बी में कोई इशू नहीं आ रहा था, लेकिन अगर आपका नंबर यानी कि रिसीवर का नंबर टैन बेसिस पे था तो जब आप उसे बी टू बी में ऐड करते थे तो वो एक्सेप्ट नहीं करता था, रीजन बीइंग कि आपका रजिस्ट्रेशन टैन नंबर के बेसिस पे है। तो अल्टीमेटली वो फिगर आप बी टू बी की बजाय बी टू सी में डाल देते थे और कॉरेस्पॉन्डिंग एचएसएन की एंट्री जो है वो आप नहीं करते थे, ये मानते हुए कि ये हमारी बी टू सी की सप्लाई है। लेकिन अब जो हमारा ये GST portal है इसमें क्या चेंज हुआ, यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूं एक एंट्री करके, और वो एंट्री जब आप देखेंगे तो ये एंट्री जो हमारी है ये है टैन नंबर बेसिस पे। जी हाँ फ्रेंड्स, ये टैन नंबर बेसिस पे है आईआईटी आईएसएम का, और इसके अंदर आपको पैन नंबर नहीं दिखेगा। और अब आप अगर इस पर्टिकुलर बिल की एंट्री इस सेक्शन में करते हैं बी टू बी में, तो अब हमें यह चेक करना है कि क्या अभी भी पोर्टल जीएसटी का टैन नंबर बेसिस जो रजिस्टर्ड हैं टीडीएस टैक्स पेयर्स उनके लिए बी टू बी सेक्शन इनेबल किया गया है या नहीं। तो यहां पर जब आप इस चीज को प्रैक्टिकली समझ जाएंगे कि इसका इंपैक्ट क्या आएगा तो आपको PENALTY क्यों लगेगी वो भी चीज समझ में आ जाएगी। यहां पर मैंने एक एंट्री सेव कर दी है, अब इसे चेक करते हैं क्या ये एंट्री प्रॉपरली प्रोसेस हो गई है या नहीं। यहां आप देख पा रहे हैं रिकॉर्ड डिटेल्स में रिसिपिएंट का टैन बेसिस वाला जो जीएसटी रजिस्ट्रेशन है वो नजर आएगा, ट्रेड नेम, लीगल नेम जो रिसिपिएंट है उसका गवर्नमेंट एजेंसी का नजर आ जाएगा। टैक्स पेयर टाइप यहां पर डिडक्टर या टीडीएस जो है वो नजर आएगा। पहले यहां पर ये ऑप्शन नहीं हुआ करता था, ये सिर्फ और सिर्फ PAN basis regular tax payer के लिए ही बी टू बी में इंसर्ट कर पाते थे। और यहां पर कोई एरर आपको नहीं दिखेगा और ये रिकॉर्ड भी प्रोसेस हो चुका है। मतलब अब यहां पर आपको जो भी आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का काम या कोई भी सप्लाई, जरूरी नहीं है वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट, तो अब आप उसे बी टू सी में ना डाल के बी टू बी में ही डालेंगे। और अगर आप इसे बी टू बी में डालते हैं तो आपके लिए फिर as per notification 78 oblique 2020 HSN wise summary of outward supplies भरना भी मैंडेटरी हो जाएगा, अदरवाइज आपकी PENALTY जो है वो लग सकती है। क्यों लग सकती है एचएसएन नहीं भरने से PENALTY, वो भी बताते हैं। और ये सारी चीजें जो एचएसएन की रिक्वायरमेंट है इसके लिए फेज टू इंप्लीमेंट हो चुका है। फेज टू कब से इंप्लीमेंट हुआ है? नवंबर 2022 ऑनवर्ड्स। अगर आपने हमारी मैगजीन पढ़ा हो नवंबर महीने की, उसमें हमने ये सारी चीजें डिटेल में बताई हैं कि एचएसएन जो इंप्लीमेंटेशन है नवंबर से वो कैसे होगा। अगर आप लोगों ने अभी तक टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप टैक्स मैगजीन की सब्सक्रिप्शन जो है वो करा सकते हैं और अपने आप को monthly GST and income tax related updates के साथ रूबरू कर सकते हैं। अब यहां जो ये इंप्लीमेंटेशन ऑफ एचएसएन है, पहला पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि टेन बेसिस पे जो भी नंबर है वो भी अब बी टू बी में जाएगा। तो बी टू सी वाला चैप्टर क्लोज, एचएसएन नहीं डालना है वो चैप्टर भी क्लोज। अब जब आप इसे बी टू बी में डालेंगे तो आपको कॉरेस्पॉन्डिंग एचएसएन वाइज समरी जो है वो भरना है। और वो भरना कैसे है? वो ऐसे भरना है कि अगर आपका एएटीओ यानी कि एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर पांच करोड़ रुपए तक है तो आपको फोर डिजिट एचएसएन भरना मैंडेटरी है इन टर्म्स ऑफ नोटिफिकेशन 78। और नोटिफिकेशन 78 ही ये बात कहता है कि अगर आप अनरजिस्टर्ड सप्लाई को कर रहे हैं अपनी गुड्स या सर्विसेज सप्लाई और आपका टर्नओवर पांच करोड़ रुपए तक है तो आपको एचएसएन डालना कंपलसरी नहीं है पांच करोड़ तक के लिए। पांच करोड़ से ऊपर आपका टर्नओवर है फिर तो कंपलसरी है। मैं बात कर रहा हूं छोटे टैक्स पेयर्स। तो यहां पर 78 के हवाले से आपको फिर फोर डिजिट एचएसएन डालना टेबल नंबर 12 में मैंडेटरी है। अगर आप नहीं डालेंगे तो जीएसटी के अंदर एक क्लॉज है जनरल PENALTY का, जो ये कहता है अगर आपने कोई नॉन कंप्लायंस किया जिसके लिए कोई स्पेसिफिक PENALTY PROVISIONS नहीं है, तो उस पे 50,000 रुपए तक की PENALTY PROVISIONS जो है 25 के अंदर, 125 के अंदर रेड विथ सेक्शन 126 वो आपके ऊपर लगा दी जाएगी। तो इसीलिए अब अगर आप वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट या किसी भी गवर्नमेंट या किसी भी ऐसे रिसीवर को कोई सप्लाई प्रोवाइड करते हैं जिसका नंबर टैन बेसिस पे है, उसके लिए भी एचएसएन वाइज समरी का मेंटेनेंस अब मैंडेटरी है। 5 करोड़ से ऊपर है तब तो टैन हो पैन हो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वहां तो बी टू बी और बी टू सी दोनों ही सिचुएशंस के अंदर आपको एचएसएन डालना मैंडेटरी कर दिया गया है। और ये वैलिडेशंस 1 नवंबर 2022 ऑनवर्ड्स GST portal पे भी इंप्लीमेंट कर दिए गए हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि अब आपका GSTR-1 जो है वो टैन बेसिस वाला जीएसटी रजिस्ट्रेशन टीडीएस डिडक्टर्स के लिए भी एक्सेप्ट कर रहा है और अकॉर्डिंगली ही अब GSTR-1 में डेटा पंचिंग जो है वो करनी होगी। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं आपको ये पॉइंट अब क्लियर हो गया है कि GSTR-1 में 50,000 रुपए की PENALTY जो है वो किस सिचुएशन में और किस कैटेगरी ऑफ टैक्स पेयर्स को लगाई जा सकती है। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.